देखिए दोस्तों, अगर आपकी कार का गियर टाइट है, कभी-कभी अटकता है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि कैसे ठीक किया जाए। जो मिस्त्री हैं वो क्या कहेंगे, आपका गियर बॉक्स ख़राब हो गया, इसको गिरारी बदल, इसमें ये डलेगा वो डलेगा, ऐसा कुछ नहीं करना। सबसे पहले आप देखिए, ये जो गियर बॉक्स है इसको खोलना है, ठीक है। ये आप मिस्त्री ही करेगा, आप मत करना, क्योंकि मिस्त्री के पास ले जाओ, इसमें ग्रीस करेगा। यहाँ पे ये देखो, अब ये चेक कर रहा है मिस्त्री, इसको खोल के। ये सिस्टम होता है यहाँ पे, देखो गियर में, इसमें क्या है, अभी सूखा पड़ा हुआ है, इसमें कोई ग्रीस नहीं है, तो इसलिए टाइट हो जाता है। ये देखो यहाँ से सूखा हुआ है, मिस्त्री बता रहा है सूखा है ये, इसलिए यहाँ पे क्या है, टाइट हो जाता है। और इसमें मिस्त्री क्या करेगा, थोड़ी देर में इसमें ग्रीस भरेगा, ठीक है। ये हिला के देख रहा है और नीचे से अड़ जाता है। अगर ग्रीस करोगे तो आपका जो गियर बॉक्स है बिल्कुल ही नरम हो जाएगा, आसानी से गियर बदले जाएंगे, ठीक है। बाकी मिस्त्रियों के जाने से पहले पहले यही चेक करवा लीजिए, क्योंकि लोग गियर बॉक्स में गिरारी बदलने का काम करेंगे, ये करेंगे, इंजन खोलने की बोल लेंगे, ऐसा कुछ नहीं करना, बहुत खर्चा हो जाएगा। और सात आठ हज़ार रुपये उन्होंने मेरे से मांगे थे। तो मैं फिर मारुति के एक मैकेनिक के पास आया, यहाँ पे सोना में। इसने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, इसमें इसकी ग्रीस ख़त्म है, इसकी चिकनाई ख़त्म हो रही है, इसलिए अटकता है, कचरा फंसा हुआ है। अभी क्या है, इसमें ग्रीस कर देंगे और इसके बाद ये नरम हो जाएगा। अभी दिखाते हैं करना क्या। ये देखो, इसने कि ये केमिकल डाला है, इससे जो कचरा है वो निकल जाएगा, इसकी सफाई हो जाएगी गियर बॉक्स की यहाँ से, ठीक है। सफाई होने के बाद क्या है, बिल्कुल ये कचरा निकल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। ये ग्रीस लगाएंगे, ये बहुत ही चिकना ग्रीस है। और मैंने इनसे पूछा था कैसा ग्रीस है, तो बोले उन्होंने स्पेशल ग्रीस होता है ये गियर बॉक्स के लिए, तो स्पेशल है, पता नहीं हम कहाँ से मिलेगा ये, ठीक है। ये एक ग्रीस लगा दिया। इस ग्रीस के लगाने के बाद और सफाई करने के बाद कचरे की, वो केमिकल्स का स्प्रे डाल के, इसके बाद गियर बॉक्स बहुत ही सॉफ्ट हो गया पहले से, ठीक है। पहले बहुत अटकता था और ये करने के बाद मेरा गियर बॉक्स अटका नहीं है। देखो मैंने बंद कर दिया, बंद कर दिया, बंद भी बिल्कुल यहीं से अपने आप ही ये थोड़ा सा जवाब लगा के हो जाता है। तो हमारे ऐसे ऐसे वीडियोज़ के लिए आप हमारे इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मिस्त्री है ना, बिल्कुल आपका है ना सात आठ हज़ार रुपये का खर्चा बना देते हैं इस छोटे से काम के लिए। और इस मिस्त्री ने मुझे सिर्फ और सिर्फ फ्री में काम करके दिया है। सिर्फ देखा इन्होंने गियर बॉक्स को साफ़ किया, थोड़ा सा केमिकल डाल के जो स्प्रे सा होता है, और उसके बाद ग्रीस लगा दी। तो इसके बाद हमारी मेरी गाड़ी काफ़ी अच्छी चल रही है, काफ़ी दिन हो गए सही चल रही है, मुझे कोई इशू नहीं है। नहीं तो मिस्त्री बहुत ज़्यादा खर्चा बता रहे थे सात आठ हज़ार रुपये के इसी चीज़ का। Thank you so much, bye bye.